हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर की तो ये हमारा ज्योग्राफी का लेक्चर है, जिसके अंदर हमने जो जितने भी क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं इस वर्ल्ड के अंदर में उन सबको यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। G C Leong की जो किताब है उसको यहाँ पे रेफ़र कर रहे हैं इसके लिए। तो आज हम बात करेंगे Mediterranean type of climate. Student, जैसा कि नाम इसका शो कर रहा है कि मेडिटेरियन जो सी है उसके आसपास के जो कंट्री हैं वहाँ पे ये क्लाइमेटिक कंडीशन पाई जाती है। इसके अलावा ये जो कंडीशन है ये और भी बहुत सारे एरिया हैं। जैसे आप देखिए कि जो वेस्ट, वेस्टर्न साइड होती है किसी भी कॉन्टिनेंट की, किसी भी कंट्री की, तो वहाँ पे पाए जाते हैं। जैसे वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के अंदर में ये क्लाइमेटिक कंडीशन डेवलप होती है, सेंट्रल चिली है वहाँ पे ये क्लाइमेटिक कंडीशन डेवलप होती है। इससे जो पहले वाला लेक्चर था वहाँ पे हमने देखा था वेट इक्वेटोरियल क्लाइमेट के बारे में कि इक्वेटर के आसपास का जो एरिया है वहाँ पे क्लाइमेटिक कंडीशन कैसी है, कितनी वहाँ पे रेनफॉल होती है, कौन से समय में रेनफॉल होती है। तो उन सब कंडीशंस के बारे में हमने जो पिछला लेक्चर था उसके अंदर में देखा था। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स जो मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट है, इसकी जो मोस्टली जो लोकेशन है जहाँ पे ये क्लाइमेटिक कंडीशन है वो डेवलप हुई है, तो इसके बारे में स्टूडेंट्स आपको पता लगता है कि 30 टू 45 डिग्री है, 30 डिग्री से 45 डिग्री बीच का जो एरिया है वहाँ पे ये क्लाइमेटिक कंडीशन है वो डेवलप हुई है। चाहे आप नदर्न एरिया की बात करें, नदर्न हेमिस्फेयर में या सदर्न हेमिस्फेयर में, इक्वेटर के नदर्न में और सदर्न में दोनों एरियाज में 30 से 45 के बीच का जो एरिया है वहाँ पे ये क्लाइमेटिक कंडीशन डेवलप हुई है। अगर हम बात करें इस क्लाइमेटिक कंडीशन का वहाँ पे डेवलप होने के बिहाइंड में रीजन है कि वहाँ पे जो विंड बेल्ट है, जो वहाँ पे विंड बेल्ट है उसके अंदर जो शिफ्टिंग होती है वो यहाँ पे एक मेन रिस्पॉन्सिबल फोर्स के रूप में काम करती है कि यहाँ पे जो मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट है वो डेवलप होता है उसके लिए। इसके अलावा स्टूडेंट्स हम मोस्टली जो ये क्लाइमेटिक कंडीशन है Mediterranean type of climatic condition, जो मेडिटेरियन सी है उसके आसपास ये पाई जाती है, Mediterranean type of climatic condition Mediterranean Sea के आसपास। इसके अलावा हमको ये देखने को मिलती है कि जो सेंट्रल चिली का एरिया है, जो सेंट्रल चिली है वहाँ पे भी ये क्लाइमेटिक कंडीशन डेवलप है। कैलिफोर्निया है वहाँ पे भी आपको मिलती है। साउथ वेस्टर्न जो टिप है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की, जिसके अंदर आपको जो केप टाउन नाम का जो सिटी है वो मिलता है, वहाँ पे भी ये क्लाइमेटिक कंडीशन डेवलप है। सदर्न ऑस्ट्रेलिया में और साउथ वेस्ट जो ऑस्ट्रेलिया है वहाँ पे ये क्लाइमेटिक कंडीशन आपको दिखाई देगी। आप देखिए कि मैप के अंदर में स्टूडेंट्स जहाँ पे Mediterranean type of climatic condition है आपको दिखाई देगी, केप टाउन नाम का सिटी है, चिली है। आप देखिए कि जो कैलिफोर्निया का जो एरिया है, साउथ और साउथ वेस्ट, यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया है वहाँ पे ये क्लाइमेटिक कंडीशन है वो यहाँ पे डेवलप होगी। ये जीरो डिग्री है स्टूडेंट्स, इक्वेटर है थर्टी टू। आप देखिए कि जो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री एंड हाफ जो इंडिया से क्रॉस करती है, उससे ऊपर जो थर्टी, थर्टी से लेकर अगर हम बात करें कि फोर्टी फाइव के बीच का जो एरिया है, जहाँ मिडिल में जो एरिया गिरता है, वहाँ पे ये क्लाइमेटिक कंडीशन है वो डेवलप होती है। स्टूडेंट्स इसके अलावा अगर हम बात करें कि मेडिटेरियन type of climatic condition में वहाँ पे किस तरीके का जो सिचुएशन होती है, तो सबसे पहले वहाँ के अगर क्लाइमेट के बारे में देखें तो स्टूडेंट्स हमको वहाँ देखने को मिलता है कि वहाँ पे जो समर जो होती है वो यहाँ पे आपको लॉन्ग दिखाई देती है, काफ़ी लंबी समर होती है और समर के समय में यहाँ पे बारिश नहीं होती है। आपको देखने को मिलेगा ब्राइट एंड सम, जो सन्नी वेदर है वो आपको यहाँ देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो क्लाइमेटिक कंडीशन में समर यहाँ पे हॉट होगी, हॉट एंड ड्राई समर होगी और विंटर्स आपको यहाँ पे वाइल्ड, अगर हम बात करें जो माइल्ड वेट विंटर है वो आपको देखने को मिलेगी कि लिटिल बिट जो रेनफॉल है वो आपको यहाँ देखने को मिलेगी। समर यहाँ पे जो लंबी होती हैं और बारिश जिनके अंदर नहीं होती हैं, ऑफ शोर ट्रेड विंड यहाँ पे ट्रैवल करती हैं उस समय में। Prevailing trade winds are the offshore, hence no rain, यहाँ पे कोई बारिश नहीं होती है। ऑफ शोर मीन्स द जो रे, जो वहाँ पे जो ट्रेड विंड है वो जो बेसिकली जो सी के साइड है वो ट्रैवल करेंगी। आप देखिए कि इंडिया के अंदर में जो मानसून आता है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे अरेबियन ओशन से जो विंड है वो इंडिया की तरफ यहाँ पे ट्रैवल करती हुई दिखाई देंगी साउथ वेस्ट मानसून में। बट यहाँ पे समर के समय में कम्प्लीटली अपोजिट कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें कि विंटर की, तो विंटर के अंदर में यहाँ पे आपको रेनफॉल है, रेनफॉल कंडीशन वो आपको देखने को मिलेगी। आप देखिए कि विंटर के समय में जैसे इंडिया के अंदर रेनफॉल होती है कुछ एरियाज़ में, स्पेशल जो नदर्न एरिया है, जो नदर्न पार्टो है इंडिया का, तो वहाँ पे रेनफॉल आपको दिखाई देती है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से। तो उसी तरीके से यहाँ पे जो रेनफॉल है वो हम यहाँ हमको दिखाई देती है, जो रेनफॉल है वो होती है शिफ्टिंग ऑफ वेस्टर्ली जब शिफ्ट होती हैं ऑन शोर की तरफ में, तो यहाँ पे जो साइक्लोनिक रेन है वो यहाँ पे डेवलप होगी और ये साइक्लोनिक रेन वहाँ पे डेवलप होगी स्टूडेंट्स विंटर के अंदर में। तो इसी वजह से आपको यहाँ देखने को मिलेगा कि जो साइट्रस फ्रूट्स होते हैं, जो खट्टे जो फ्रूट्स होते हैं जैसे ग्रेप्स हैं, ऑरेंज हैं, साइट्रस फ्रूट्स यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा जो जिनका प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा दिखाई देगा इन मेडिटेरियन कंट्रीज़ के अंदर में जहाँ पे क्लाइमेटिक कंडीशन है। और इसी की वजह से आपको यहाँ पे एक चीज़ और देखने को मिलेगी, जो लिक्कर इंडस्ट्री है, जो वाइन इंडस्ट्री है, उसका जो डेवलपमेंट है वो यहाँ पे होता है। उसके बिहाइंड में यहाँ पे जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो डेवलप है कि समर तो लॉन्ग है, समर यहाँ पे आपको लॉन्ग दिखाई देंगी। और आप देखिए कि विंटर के समय में बेसिकली जो रेनफॉल का होना, यहाँ पे जो लिक्कर इंडस्ट्री है, जो वाइन इंडस्ट्री है उसके development में काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले करती हैं। स्टूडेंट्स यहाँ पे mediterranean climate के अंदर कुछ लोकल विंड होती हैं, उनको अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है कि कौन से एरिया के अंदर में कौन सी विंड फ्लो करती है। तो इन विंड्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। आप इनके बारे में मैप के अंदर में प्रैक्टिस कीजिए कि कौन सी जो विंड है वो कौन से कंट्री से ओरिजिनेट होती है और मेडिटेरियन सी की तरफ में वो ट्रैवल करती है। तो इन विंड्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। इन विंड्स में कुछ हॉट विंड हैं, कुछ यहाँ पे कोल्ड विंड हैं, तो वो आपको यहाँ देखने को मिलती हैं। लोकल विंड हैं, उनको अलग-अलग नाम से बुलाया जाता है, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा अगर हम स्टूडेंट्स यहाँ पे वेजिटेशन की बात करें तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि वहाँ पे जो पेड़ों की जो पत्तियाँ होती हैं, जो लीव्स होती हैं, वो यहाँ पे वो स्मॉल होती हैं, ब्रॉड होती हैं और उनकी जो लंबाई है वो आपको काफ़ी यहाँ पे ज़्यादा लंबी नहीं दिखाई देंगी। मेडिटेरियन एवरग्रीन में आपको देखने को मिलेगा कुछ यो एवरग्रीन योक्स हैं, वो सब वहाँ पे उगाए जाते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम वहाँ पे mediterranean climate के अंदर में वेजिटेशन की अगर हम बात करें तो आप देखिए कि जो साइट्रस फ्रूट्स हैं उनकी यहाँ पे खेती की जाती है, उनको यहाँ पे उगाया जाता है। ऑरेंज हैं, लेमन हैं, ग्रेप फ्रूट हैं, साइट्रॉन हैं, इस तरीके के जो पेड़ हैं वो वहाँ पे उगाए जाते हैं। ओलिव के ट्री हैं, सीरियल्स की क्रॉपिंग की जाती है और ग्रेप्स की व-, उगाने की वजह से जो विटीकल्चर है उसका यहाँ पे development हुआ है। विटीकल्चर और जो वाइन का प्रोडक्शन है उसका यहाँ पे development हुआ है। इसी वजह से आपको यहाँ पे जो, उम, अगर हम बात करें मेडिटेरियन जो क्लाइमेटिक कंडीशन है उसकी वजह से जो वाइन की इंडस्ट्री में यहाँ की जो लोकल वेदर की जो कंडीशन है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती हैं। तो स्टूडेंट्स ये सब हमने यहाँ पे mediterranean climate के बारे में देखा, ये वहाँ पे कंडीशंस हैं, किस तरीके से वहाँ पे development होता है, कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि कौन से एरिया के अंदर पाया जाता है और कौन-कौन सी जो विंड है वो वहाँ पे फ्लो करती हैं, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि हॉट विंड कहाँ पे फ्लो करती हैं, कोल्ड विंड कहाँ पे फ्लो करती हैं और कौन से एरिया से वो विंड है वो ओरिजिनेट करती है, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स ऐसे शॉर्ट वीडियोज़ के थ्रू जिनमें हम सभी क्लाइमेटिक जो कंडीशंस हैं उनको हमको देखना है, उसके थ्रू आपसे मिलते रहेंगे। Thank you, thank you very much.